नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरे शरीर को गोरा चमकदार और सुंदर बनाने का एक रामबाण उपाय बताने जा रहा हूँ। इसकी मदद से आप अपने पूरे शरीर के मैल और गंदगी और कालेपन को दूर करके अपनी त्वचा को गोरा चमकदार और सुंदर बना सकते हैं। ये नुस्खा काफ़ी असरदार नुस्खा है। इसकी मदद से काफ़ी सारी महिलाओं ने अपनी त्वचा को गोरा चमकदार और सुंदर भी बनाया है। साथ ही ये हमारी त्वचा पर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं करता है, क्योंकि हमने इसमें जो भी चीज़ें ली हैं सारी की सारी चीज़ें एकदम नेचुरली और प्राकृतिक चीज़ें हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं क्या है नुस्खा। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो नुस्खे को बनाने के लिए हमें सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी एक खाली बाउल की। हम यहाँ पर एक सबसे पहले साफ़ सुथरी खाली बाउल ले रहे हैं। इस खाली बाउल में सबसे पहले जो चीज़ लेनी है वह दोस्तों बेसन। मैं यहाँ पर इसमें दो चम्मच बेसन के ऐड करूँगा। बेसन दोस्तों हमारे किचन में हमें आसानी से मिल जाता है, क्योंकि बेसन के काफ़ी सारे इस्तेमाल जो है किचन में किए जाते हैं। आप सभी जानते हैं दोस्तों, बेसन काफ़ी सदियों से चेहरे की सुंदरता को निखारने के लिए काम में आता रहा है। बेसन के इस्तेमाल से चेहरे से काले दाग धब्बे, झुर्रियाँ, पिगमेंटेशन और काले निशान हमेशा के लिए दूर हो जाते हैं। बेसन हमारी त्वचा पर स्क्रब की तरह काम करता है, जिससे हमारी त्वचा गोरी, चमकदार और सुंदर बनती है। बेसन की मदद से त्वचा एकदम सॉफ्ट और जवां दिखने लगती है। अगर आपकी ढीली स्किन है तो इसके लिए बेसन काफ़ी असरदार है, क्योंकि ढीली स्किन को बेसन टाइट कर देता है। बेसन का फेस पैक चेहरे पर लगाने से फेस पर एक अलग ही निखार आता है। दूसरी चीज़ जो हम इसमें लेंगे वो है दोस्तों दही। हम यहाँ पर इसमें दो चम्मच दही ऐड करेंगे। दोस्तों अगर आपके पास खट्टा दही है तो ये हमारे त्वचा के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि खट्टे दही के अंदर जो तत्व पाए जाते हैं हमारी त्वचा के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं, क्योंकि खट्टे दही में कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो हमारे त्वचा से काले दाग धब्बे, झुर्रियाँ, झाइयों को ख़त्म करता है। साथ ही खट्टा दही हमारी त्वचा पर ब्लीच की तरह भी काम करता है, जो हमारी त्वचा को अंदर से गोरा, चमकदार और सुंदर बनाता है। खट्टे दही की मदद से हमारी त्वचा जवां और सुंदर दिखने लगती है। दोस्तों दही हमारी त्वचा पर फेशियल मास्क की तरह काम करता है, जो कि हमारी त्वचा पर जितनी भी गंदगी होती है सबको बाहर निकाल देता है। दोनों चीज़ें हमारे चेहरे के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। अब हम यहाँ पर लेंगे दोस्तों चीनी का बूरा, जो कि दोस्तों मैंने यहाँ पर चीनी को पीस कर इसका जो बूरा बना के तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको चीनी को लेकर इसे जो मिक्स पीस कर जो आपको बूरा बना लेना है। तो मैं यहाँ पर इसमें एक चम्मच चीनी बूरा ऐड कर दूंगा। दोस्तों ये जो है हमारे त्वचा के ब्लैक हेड्स और वाइट हेड इत्यादि को दूर करता है। चीनी हमारी त्वचा पर निखार लाती है। चीनी की मदद से त्वचा जो है दमकने और चमकने लगती है। चीनी हमारी त्वचा पर स्क्रब की तरह काम करती है। तो दोस्तों तीनों चीज़ें लेने के बाद में आखिरी जो चीज़ हम लेंगे यहाँ पर वो दोस्तों नींबू का रस। हम इसमें जो है आधा चम्मच के बराबर नींबू का रस ऐड करेंगे। नींबू का रस भी हमारी त्वचा पर ब्लीच की तरह काम करता है। नींबू के रस की मदद से त्वचा पर निखार आता है। नींबू का रस हमारी त्वचा के अंदर छुपे मैल और गंदगी को तेज़ी से बाहर निकालता है। नींबू के रस की मदद से हमारे बंद पोर्स खुल जाते हैं। तो आपको इसमें सिर्फ आधा कटा हुआ नींबू का रस का आधा चम्मच रस लेना है और इसे जो अच्छे से मिक्स करना है। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करके इसका एक गाढ़ा सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर कर दें जिससे कि वो भी अपनी त्वचा को गोरा, चमकदार और सुंदर बना सकें। तो इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा पेस्ट अच्छे से मिक्स होकर तैयार है। इस तरीके से आपको इसका गाढ़ा पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। अब इसे लगाने का तरीका दोस्तों वो ये है, आप जो नहाने से पहले इस पेस्ट को उंगलियों से लेकर इस तरीके से अपने जो पूरे शरीर पर इस तरीके से मालिश करते हुए आपको लगाना है। अपने उंगलियों को इस तरीके से दबाते हुए पूरे शरीर पर इसकी मालिश करें। इससे क्या होगा दोस्तों, ये आपके शरीर के बंद छिद्रों को खोलेगा, साथ ही अंदर से गंदगी को बाहर निकालेगा, जिससे आपकी त्वचा गोरी, चमकदार और सुंदर दिखने लगेगी। तो पूरे शरीर के ऊपर आपको इस तरीके से इसकी मालिश करनी है। आपको दोस्तों नहाने से पहले इसे अपने पूरे त्वचा पर लगाना है। आपको जो है नहाते समय साबुन की जगह पर इस पेस्ट का इस्तेमाल करना है, इस बात का ध्यान रखें, साबुन का इस्तेमाल ना करें। तो इस तरीके से आपको लगाकर मालिश करते हुए लगाना है और इसे आपको पाँच मिनट के लिए अपने पूरे शरीर पर लगाकर छोड़ देना है। पाँच मिनट के बाद दोस्तों आप सादा पानी से नहा लें और इस पेस्ट को साफ़ कर दें। इस उपाय को आप लगातार एक हफ्ते तक कर लें, इससे आपके त्वचा काफ़ी तेज़ी से गोरी, चमकदार और सुंदर दिखने लगेगी। इस नुस्खे को आप पूरे शरीर पर कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे आपके हाथ पैर हों या आपका चेहरा हो। तो दोस्तों इसके इस्तेमाल से आप देखेंगे काफ़ी तेज़ी से आपकी ये त्वचा गोरी, चमकदार और सुंदर दिखने लगेगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।